हलो स्टुडेंट्स, वेलकम टो वर यूटूब चैनल, आज की इस वीडियो में हम आपको जो है केमिकल इक्वेशन कैसा लिखते है, कैसा उसको पढ़े जाता है, उसके बारे में बताएंगे डिटेल्स, बैलेंस, इक्वेशन करके बताएंगे, वीडियो को पुरा ज़रूर देखे, एक इंपोर्टेंट फॉर्मूला है, नाइन्थ क्लास का और तेन्थ क्लास का फोटो संतेसिस का वो यहाँ पर हम लिखके बताएंगे आपको ठीक है, और इसको कैसा पढ़ते है, C6, H2O6, 6H2O6O2, ठीक है, अब यहाँ पर इसका फॉर्मूला आपको बता देता हूँ, CO2 का फॉर्मूला हैता है, कार्बन डियोक्साइड, H2O का फॉर्मूला होता है, वोटर, और जो आप यहाँ पर देख रहे है, 6 कार्बन से, 2L हाइड्रोजन से, 6 ओक्सीजन है, इसको बुलते हैं, गुलुकोस, यह हो गया वोटर, और यह हो गया ओक्सीजन, O2, और जो यहाँ पर आपको आरो मार्क देथा है, इसका मतलब होता है, डिलीज इंटो डा अट्मोस्फियर, ठीक है, ओक्सीजन जो है, वो डिलीज हो गया है अट्मोस्फियर में, अब इसको कैसा पढ़ते हैं, देख लीजे, 6 molecules of carbon dioxide plus 12 molecules of water in the presence of sunlight and chlorophyll, give rise to glucose plus water plus oxygen, ठीक है, इसको आपको ऐसा पढ़ना है, यह equation, जो यहाँ पर react हो रहे है, ठीक है, जो यहाँ पर 6 CO2 plus 12 अच्टो हो, इसको हम बोलते है, reactants, और जो sunlight और chlorophyll की presence में जो बन रहा है, glucose बन रहा है, इसको हम बोलते है, products, ठीक है, इसको हम क्या बोलते है, products बोलते है, जो भी formula है, यहाँ पर water, oxygen, glucose, ठीक है, अब यहाँ पर photosynthesis के end products क्या है, यहाँ पर end products जो है, यहाँ पर इसके water है, यानि कि H2O plus oxygen, O2, यह होते हैं end products, ठीक है, photosynthesis, chemical equation के end products, H2O और O2, ठीक है, H2O और O2, water plus oxygen, तो इसको जो है, ऐसा पढ़ते हैं, याद रख लीजे, फिर से एक बार बोलताऊं, 6 molecules of carbon dioxide plus 12 molecules of water in the presence of sunlight and chlorophyll, give rise to glucose plus water plus oxygen, which is released into the atmosphere, ठीक है, आज की इस वीडियो में इतना ही, वीडियो कैसी लगी जरूर बताए, कुछ भी डॉट है तो जरूर मेंशन करिए, जैहिंद,